आज हम 77 exercise की dictation करने वाले हैं सबसे पहले आपने इस passage के words को practice करना है full page या half page भी आप practice कर सकते है according to your need जैसे आपको learn होते हैं वैसे आपने इनकी practice उतनी ही करनी है अगर कोई word आपको ज्यादा मुश्किल लगता है जैसे यहाँ पे है linguistic हो गया या sanguine हो गया ठीक है तो इन words की अगर आपको मुश्किल लग रहे हैं तो ज्यादा practice करें तकि आपको dictation लिखने में कोई दिक्कत ना है और यह आपको learn हो जब आप इनकी practice करके छोड़ जाएं बाद में भी आपको यह learn होने चाहिए यह नहीं कि आपने practice करी और dictation लिए उसके बाद कुछ दिन बाद बूल गए ऐसे इनको practice करना है कि आपको याद रहें वो then आपने उसके बाद इनकी practice करने हैं और साथ में English में भी इनको transcribe करके ज़रूर देखना है तकि English में भी कोई error ना आए then I hope आपने अब तक इस passage को अच्छे से practice कर लिया होगा तो अब हम इसकी dictation करेंगे so get ready, start, quick, quicker, quickest, request, requisition, choir, enquire, square, sanguine, linguistic, well, well, wealth, well known, unwell, while, meanwhile, ruler, dweller, fuller, chancellor, bearer, restorer, explorer, admirer, plump, bombay, embarrassed, impartial, lumber, dampen, wear, everywhere, impression, ample, error, color, color, popular, scullery, stop, यहाँ पर आपकी dictation पूरी होती है अब आपने अपने dictation को English में transcribe करना है उसके बाद आपने बुक में से words जो हैं वो देखके चेक करने है कि कहाँ पर आपकी mistakes आ रही हैं जितने आपकी mistakes आएंगी उनको आपने improve करना है इंग्लिश में भी लिखेंगे साथ में short hand में भी आपने practice करनी है और धिहान रखना है कि आपके error ज़्यादा कहां रहें English writing में या short hand writing में तो जहां पर ज़्यादा आपको दिक्कत आ रही है उस चीज के अपने ज़्यादा practice करनी है अगर आपको English में लिखने के ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो आपने उसकी ज़्यादा practice करनी है उन words को English में लिख लिख कर जो है वो भी practice करना है ताकि आपकी mistakes ना आ आएंगी तो short hand लिखने का भी कोई फाइदा नहीं होगा, then practice both.